नमस्कार मैं हूँ मैयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी प्रदेश को स्वच और सुन्दर बनाने के लिए विशेस अभियान चलाया जा रहा है वहीं स्वच धाबा अभियान के जरिये कई संदेश देने का प्रयास किया जा रहा है इस अभियान की स्वच धाबा अभियान की शिरुवात निदेशक स्थानिय निकाय नेहा शर्मा के दिशा निर्देशन में गुरुवार को की गई निदेशक ने वर्ट्वल बैठक के जरीए निकाय की अधिकारियों को इस अभ्यान से ज्यादा से ज्यादा जन भागिदारी सुनिश्चित करने की निर्देश दी है निदेशक नेहा शर्मा ने कहा कि शासन के निर्देश पर प्रदेश के सभी 762 निकायों में स्वच भारत 12 जन्वरी तक चलने वाले स्वच धाबा अभ्यान के शिरुवात गुरुवार को की गई इस अभ्यान के तहट मुख्य मार्गों पर संचालित धाबा अथ्वा रेस्टोरेंट से प्रती दिन भारी मात्रा में निकलने वाले अप्षिष्ट को वैग्यानिक विधी से स्वतह निस्तारित करने के प्रती प्रेरित किया जाएगा इस दोरान हमारे संवधाता ने निदेशक स्थानिये निकाय नेहा शर्मा से तमाम मुद्दों पर खास बातचीत की बतादे की निकायों से संचालित, धाबो और रेस्टोरेंटों का निरक्षन एक विशेश टीम द्वारा किया जाएगा जिसके बाद रेटिंग के आधार पर प्रतिष्ठानों को पुरस्ट्रित किया जाएगा साथ ही उन्होंने नगर निगमों के नगर आयुक्तों, नगर पाले का परिशत एवंग नगर पंचायतों के अधिशाशी अधिकारियों को इस अभियान को जन भागीदारी से सफल बनाने के निर्देश दिये उन्होंने कहा कि स्वच धाबा अभियान के जरिये एक और जहां धाबों में स्वच्चता सुनिष्चित होगी, वही इन धाबों अत्वा रेस्ट्रेंटों पर भारी संख्या में पहुशने वाले धागीर भी स्वच्चता के प्रती जागरुख होंगे स्वच्चधाबा अभियान उत्रप्रदेश के आम जन को स्वच्चता के प्रती जागरुख करने में मील का पत्थर साबित होगा उत्तर प्रदेश में लगातार जिस तरीके से स्वच्छ भारत मिशन को लेकर के पूरे भारत में ये कवायट की जा रही है। अब एक नया अभियान और चलने जा रहा है। उस अभियान का नाम है स्वच्छ भारत अभियान तो इसको लेकर के हम आज यहां पर पहुचे हुए हैं नगर सानीय निगा जिशक निया सरमजी के पास और उनसे जानेंगे कि किस तरीके का ये श्वच्छ भारत अभियान चला पीछे कुछ दिवसोपूर्व एक garbage vulnerable points को रिमूफ करने की एक मुहीम चली थी, उसको नगर सुशोभन अभियान में आगे बढ़ाया गया था, इसी क्रम में इस वर्ष की जो पहली, नव वर्ष की जो पहली वो थी, पहला जो टांच था, उसमें हम लोगों ने डिसाइट किय कि क्यों ना हमारे जो eating joints हैं, जो restaurants हैं, जो निकाई शेत्र में हैं, उनको एक परिधी बनाते हुए, उसवच धाबा का एक concept लाया, और इस concept के भीतर हम लोग ये देखने का प्रयास कर रहे हैं, कि जो लोग वहाँ पहुँचते हैं, क्या वे सब waste management techniques से मुखातिम हैं, जो ध उसका निस्तारण क्या हम सब करने के लिए equipped हैं या नहीं हैं, तो एक ये जन जाग रुकता की पहल, लेकिन इसमें हम लोगों ने जो basic unit बनाई है, वो इस बार धाबा और eating joints को रखा है, उनमें ये काम आगे बढ़ाने का प्रयास है, जैसे कि लगातार पूरे प्रदेश मे नगर सुसुबहन अभयान भी चलाए गया, अब आपका सुच्छ दावा अभयान चला है, तो इससे कहां तक पूरी जनता में अवेरनेस आएगी, बच्चों में अवेरनेस आएगी, किस तरीके साना है, तेके ये पूरा जो अभयान है, नाचरिली जन भागीदारी का पू अभयान होता है, किस तरीके साना है, तो हम आपका सोफ़ अभयान है, तो फिर इससे कहां प्लास्ट करने तो हर बार यूनिट ऑफ ऊपरेशन अलग है, लेकिन मूल उद्देश ये है, निश्चित तोर पे इसवच्छता, बैन उन सिंगल यूज प्लास्टिक, जो वेस्ट तू का Concept है उस अगर सोर्स सेग्रीगेशन जो कष्रे का पृतकी करन है जिससे वह नहीं रह जाता है वह य्युन्ट बन सकता है अगर हम गीले कष्रे को अलग रखें और सुखे को अलग रखें तो उसका इनिस्तारण जो है उसको हम scientifically ensure कर सकते हैं, इन बातों को हम अलग-अलग तरीके से कहकर ही और जन्मानस की सहभागिता से ही इस पूरे concept को आगे ले जाना चाहते हैं और आपके माध्यम से मैं outreach भी चाहूंगी कि लोगों के बीच में हो और इस अलग को लोग आगे ले जाने का काम करें अभी लगातरों जैसे अभी तो सहरों में जो सहरी छेत्र वहां पर तो awareness है, ग्रामीड छोत्रों के लिए क्या कहना चाहिए क्योंकि ग्रामीडों में अभी तक वह awareness नहीं फैल पारी है, अभी वहां भी समस्याएं बनी हुए हम लोगों का क्योंकि scale of operation नगर छेत्री ही है, नगर विकास विभाग का, लेकिन अभी कई हमारी नगर पंचायतों में नए ग्रामीड छेत्र जुड़े हैं, तो उन जगाओं पर निश्चित तोर पर क्योंकि ग्रामीड परिवेश में अलग परिस्तितियां होती हैं, तो IAC campaign की और intensive exercise की आवश्रकता है, और इस बार जो ढाबा अभियान है, इसमें तो हम उन सारे roadside eateries को भी टेक अप करेंगे, और खास तोर पे शेहर के बीच में या छोटे कस्बों में भी जो eating joints होते हैं, जहां पर bus stand है, जहां मुख्य चोराएं हैं, वहां पर ऐसे बहुत जहां मुख्यों के माध्यम से ही सही, लेकिन इसका जो इफेक्ट है वो ग्रामीन परिवेश में भी देखने को मिलेगा, लोगों के बीच में अवेरनेस निश्चित तोर पे हर जगे देखने को मिलेगी। जो एक SBM का टीम है और जो CSOs हम से जुडेंगे, उनके माध्यम से इस अवेरनेस कैंपेन में बताया जाएगा कि कचरे को किस तरह से आपको प्रित्की करन करना है। लेकिन आगे, क्योंकि ये इसकी एक निरंतरता और स्थिरता इस रख रखाव इस व्यवस्ता को एक पर्म रेटिंग और फाइफ स्टार रेटिंग का एक कॉंसेट लेकिया हैं। जो वन स्टार रेटिंग में ड्हाबू में एक बेसिक मिनिमम फैसिलिटी टॉइलेट की उपलब दिता और वेस्ट सेग्रिगेशन हो रहा है। थ्री स्टार वैसे ड्हाबे हैं जहां पर जो स्टार की बात करने हैं तो वो ऐसे इटिंग जॉइंट हैं जहां पर वो कुछ वेस्ट प्रोड़क्ट को रिसाइकल भी कर रहे हैं उसका रियूस करते हुए दिख रहे हैं। तो एक ये कॉंसेप्ट से एक हेल्दी प्रतिस्पर्धा और प्रति हेल्दी कॉंपिटिशन की भी बात हम लोग ने रखी है और निश्चित तोर पे जब एक हेल्दी प्रतिस्पर्धा का माहौल मिलता है तो लोग इसमें बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं। भारत जो हो उसकी नीव एक स्वच भारत मिशन जैसे मिशन से ही हो सकती है। लेकिन इस मिशन में जंद सहभागिता और जंद भागिदारी जो है उसको एंश्चित हम अच्छे आयाम पर पहुंच सकते हैं। और हमारे प्रदेश की ख्याती जो है वो जब सब जगा पर इस कहा है कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में सभी अरिष्ठानों को चिनित किया जाएगा और उनको दिखा जाएगा किस तरीके के उनके ढ़ाबो पर व्यवस्थाएं की गई हैं। उनके रैंकिंग के आधार पर उनके सापसफाई के आधार पर उस पर जोड़ दिया अब याने वाले समय में पता चलेगा कि किस तरीके का ये कार किया जा रहा है नगर निकाय निदेशक हमारे साथ अभी बात कर रहे थी ध्यास्वरमाजी उनको बहुत बहुत दिनवाद देखते रहे है प्राइम टीवी लखनों हमारी खास रिपोर्ट में इतना ही देश्वरमाजी की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार